लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहें हमसे। सब्सक्राइब करें और सारी अपडेट अपने मोबाइल पर पाने के लिए ये बेल का बटन जरूर प्रेस करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Live News और मैं हूं आपके साथ मुकेश शाही। आइए अब नजर डालते हैं प्रमुख समाचारों पर।
मुंबई में NCP(अजित गुट) के नेता बाबा सिद्दीकी की शनिवार रात गोली मारकर हत्या कर दी गई। गुजरात की साबरमती जेल में बंद लॉरेंस बिश्नोई के गैंग ने घटना के करीब 18 घंटे बाद सोशल मीडिया पर हत्या की जिम्मेदारी ले ली है। लॉरेंस गैंग ने एक्टर सलमान खान से कहा है कि तुम्हारी वजह से अनुज थापन का नुकसान हुआ। सिद्दीकी पर बांद्रा में खेर नगर में कल रात करीब 9.30 बजे विधायक बेटे जीशान के ऑफिस के बाहर 3 बदमाशों ने फायरिंग की थी। सूत्रों के मुताबिक ऑटो से आए 3 शूटर्स ने 2 बंदूकों से 6 राउंड फायरिंग की। इनमें बाबा को 3 गोलियां लगी। 2 गोलियां उनके पेट और एक सीने पर लगी। तीनों ने मुंह पर रूमाल बांधा हुआ था। सिद्दीकी को सिक्योरिटी मिली थी, लेकिन उनके साथ कोई कॉन्स्टेबल नहीं था। स्ट्रीट लाइट और CCTV भी बंद थे। 2 शूटर को गिरफ्तार कर लिया गया है, तीसरे शूटर की भी पहचान हो गई है। पुलिस कई राज्यों में उसकी तलाश कर रही है। शूटर्स पिछले करीब 40 दिनों से मुंबई में रहकर सिद्दीकी के घर और बेटे के ऑफिस की रेकी कर रहे थे। शुरू से ही घटना के पीछे गैंगस्टर लॉरेंस गैंग के शामिल होने की आशंका जताई जा रही थी। लॉरेंस गैंग का नाम सामने आने के बाद एक्टर सलमान खान के बांद्रा स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। पुलिस की एक अतिरिक्त टीम तैनात की गई है। लॉरेंस गैंग ने सलमान के घर के बाहर 14 अप्रैल को फायरिंग कराई थी। मुंबई के कूपर अस्पताल में बाबा सिद्दीकी के शव का पोस्टमार्टम होने के बाद उनका शव अंतिम दर्शन के लिए उनके आवास मकबा हाइट्स ले जाया गया है। शाम करीब 7 बजे मगरिब की नमाज के बाद आठ बजकर तीस मिनट बजे मरीन लाइन स्टेशन के सामने बड़ा कब्रिस्तान में उन्हें सुपुर्द-ए-खाक किया जाएगा। इस मामले पर महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने बड़ा बयान दिया है। सीएम शिंदे ने कहा कि इस केस को हम फास्ट ट्रैक कोर्ट में ले जाएंगे और कोई भी दोषी बचेगा नहीं। हम उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे। मैं खुद इस मामले पर लगातार नजर रख रहा हूं।
बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद क्राइम ब्रांच ने जांच शुरू कर दी है। दोनों आरोपियों की पहचान भी हो गई है। हरियाणा के रहने वाले शख्स का नाम करनैल सिंह है और यूपी के रहने वाले आरोपी का नाम धर्मराज कश्यप है। मुंबई से डी आर शोभन की report. India live news Mumbai.
India live news में खबरों का सिलसिला हुआ खत्म। इजाजत दीजिए, फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। नमस्कार। लेकिन चलते चलते गुजारिश, विनती, अनुरोध, अगर आपके पास कोई समस्या है या फिर कोई घटना घटित हुई है तो स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबरों पे आप हमें सीधे संपर्क कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा email India live news channel at the rate Gmail dot com. आप हमारे वेबसाइट पर भी लॉग इन कर सकते हैं W W W dot India live news dot co dot in. नमस्कार।